Good morning students, आज हम 2.2 exercise को continue करते हुए, question number 3 करते हैं, question number 3 है right in ascending order, ascending order में लिखना है, ascending order means पहले छोटा उसके बाद उससे बड़ा नमबर, सबसे छोटा देखी पहले कौन सा है, सबसे पहले इनको count कर लेजी कितने है, 5 digits वाला नमबर है, ये भी 5 digits वाला नमबर है, ये कितने digits का है 3 और 3, 6, ये 5 और ये है 6 का, clear, तो 6 वाले तो छोटे नहीं हो सकते हैं, तो कौन सा इस, इन 5, 5 वाले 3 हैं, तो इसमें से कोई सबसे चोटा होने वाला है, कौन सा होगा ये है, 52,000, 45,000 और 33,000, तो सबसे चोटा होगा 33,000, 795, उसके बाद 45, 52,000, 45 में से कौन सा होगा चोटा, 45,678, उसके बाद 52,000, 572, उसके बाद 2 digits, जो कि 6, 6 वाली हैं, इन में देखते हैं, ये है 3 लैक, ये है 2 लैक, तो कौन से चोटी होगी, 2 लैक वाली चोटी होगी, है न, उसके बाद 3,34, 571, कुछ नुमर 4 है, डिसेंडिं अचोटा में लिखना है, डिसेंडिं अचोट, पहले है वह सबसे बड़ा नंबर, जैसे मैंने आपको बोला था पहले, कांट कर लिजे, इसमें 5 डिजित, इसमें 5, इसमें 4 डिजित, इसमें है, इसको कांट करते हैं, 4 सबसे बड़ा कौन सा हुआ 7 डिजिट वाला हुआ तो इसको लिख देना है यहां पे उसके बाद 555 यह 4 डिजिट का यह तो लास्ट में जाएगा तो 5 में से यह 26,000 यह 17,000 उसके बाद 15,000 और लास्ट में हमारा 9,000 जो की सिर्फ 4 डिजिट का है ओके देन कुशन नमबर 5 कुशन नमबर 5 है आपको ग्रेटेस्ट और स्मॉलेस्ट डिजिट बनाने है इनको यूज करके तो ग्रेटेस्ट नमबर बनाने के लिए पहले सबसे बड़ा नम नमबर इनको यूज करके तो बनाने है श्यू को सेवन को रखना है उसके भाद 6 6, 6 रॉबद 5, 3 और 1 7, 6, 5, 3, 1 यह आपका ग्रेटेस्ट नमबर इस स्मॉलेस्ट नमबर बनाने है सबसे चोटा नमबर मनाना है तो सबसे पहले छोता, फिर उसके बढ़ेवाले डीजेत मतलब इसका opposite बिल्कुल जऑक है, चोटा नमबर बनाएंगा तो असब थोब से चोटे डीजेत पहले रहेगी, फिर उससे बढ़ी, फिर उससे बढ़ी ascending order में चलता है, इसमें चलता है descending order में, clear तो Q3, 4 & 5 आप अपनी नॉन्टुक में कर लिजेगा आज की डेट में